चलिए हम लोगों ने dilute H two S O four के लिए टेस्ट देख लिया था ना। अब, अब हम कंसंट्रेट के लिए देखेंगे कि कंसंट्रेट के लिए कौन-कौन से हमारे पास एनायनिक रेडिकल्स हैं जो अपना टेस्ट देंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हमारे पास क्या है, फर्स्ट हमारे पास आ, सबसे पहले हम जो बात करेंगे, फर्स्ट हमारे पास क्या है, सी एल माइनस, ठीक है। पहला हमारे पास क्या है, जैसे हमारे पास है सी एल माइनस, इसे कहते हैं क्लोराइड, ठीक है। दूसरा हमारे पास है, हमारे पास दूसरा जो है एन ओ थ्री माइनस, इसे कहते हैं नाइट्रेट, ठीक है, क्लोराइड नाइट्रेट। और थर्ड हमारे पास जो है वो है ब्रोमाइड, बी आर ब्रोमाइड। और फोर्थ हमारे पास जो है उसे कहेंगे आई माइनस आयोडाइड, ठीक है, आयोडाइड, ठीक है। और इसके बाद अब पहले इनकी बात करते हैं। और फिफ्थ में हमारे पास कौन कौन से हैं, आ, फिफ्थ नंबर में हमारे पास आता है, फिफ्थ नंबर में आता है oxalate, C two O four minus two, oxalate, ठीक है। और सिक्स नंबर में हमारे पास आता है, सिक्स नंबर में हमारे पास क्या आएगा, एसीटेट। ये कंसंट्रेट के साथ अपना टेस्ट देते हैं, concentrate H two S O four के साथ, रीजन के साथ। चलिए, तो जब हम dilute H two S O four पर टेस्ट कर चुके थे, dilute H two S O four के साथ हमारे पास कार्बोनेट, सल्फाइड, नाइट्राइट और क्या था, नाइट्राइट और कार्बोनेट, सल्फाइड, सल्फाइट, कार्ब और नाइट्राइट, ठीक है, ये थे। तो आप कंसंट्रेट के साथ कौन अपना टेस्ट देते हैं? अभी बहुत लोग समझ रहे होंगे मेरे को समझ नहीं आ रहा, इतना बड़ा झाम करना पड़ेगा। नहीं, अभी हम लोग आइडिया लगा रहे हैं, अभी हम एग्जैक्ट हम लोग करेंगे कैसे करना है, ठीक है। तो डाइल्यूट के साथ हो गया। अब कंसंट्रेट के साथ देखिए, concentrate H two S O four के साथ अपना टेस्ट कैसा देंगे। हम टेस्ट ट्यूब लेंगे, पिंच ऑफ सॉल्ट उसमें रखेंगे, ठीक है, पिंच ऑफ सॉल्ट लेंगे और उसमें हम concentrate H two S O four डालेंगे ड्रॉपर के थ्रू। तो हम क्या ऑब्जर्वेशन करेंगे इसमें, देखो हम लोग क्या ऑब्जर्वेशन करेंगे इसमें। अगर कलरलेस गैस है, उसमें अगर कलरलेस गैस निकल रही है, कैसी कलरलेस गैस, कलरलेस गैस निकल रही है, ठीक है, और वो क्या कर रही है, कलरलेस गैस। अगर हम AgNO3, AgNO3 के सोल्यूशन के साथ वो व्हाइट पीपीटी दे रही है, कैसी पीपीटी, व्हाइट पीपीटी, तो इसका मीन्स है कि ये क्लोरीन हो सकती है, क्लोरीन है, ठीक है। अगर व्हाइट पीपीटी नहीं आती है तो हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे नाइट्राइट के लिए। नाइट्रेट, वहाँ पर नाइट्राइट था, यहाँ पर नाइट्रेट। फिर पिंच ऑफ सॉल्ट लेंगे, फिर उसमें हम concentrate H two S O four dropper के थ्रू से डालेंगे, ठीक है। कैसी रेडिश ब्राउन वेपर आ रही है, अगर कैसी आ रही है, reddish brown vapour, reddish brown vapour आ रही है, ठीक है। और, और क्या होगी, ये F E S O four के साथ ब्लैक सोल्यूशन देगी, F E S O four के साथ, F E S O four solution के साथ ये ब्लैक कलर देगी, ब्लैक पीपीटी देगी, तो इसका मीन्स ये नाइट्रेट हो सकता है। अगर नहीं आ रहा है ब्लैक पीपीटी तो हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे, ब्रोमाइड के लिए टेस्ट लगाएँगे, फिर वही पिंच ऑफ सॉल्ट लेंगे, dilute concentrate H two S O four उसमें डालेंगे और क्या ऑब्जर्व करेंगे, अगर वहाँ पर रेडिश ब्राउन कलर की वेपर आ रही है, यहाँ पर भी नाइट्रेट में क्या था, नाइट्रेट में रेडिश ब्राउन कलर की वेपर थी, इसमें भी रेडिश ब्राउन कलर की वेपर होगी, लेकिन साथ में और क्या देखना है, इसमें भी रेडिश ब्राउन कलर की वेपर होगी और, और पंजेंट स्मेल, पंजेंट स्मेल है, तो ये ब्रोमाइड हो सकता है। क्या हो सकती है, ब्रोमाइड हो सकती है। फिर अगर, अ, ऐसी स्मेल नहीं आ रही है तो फिर हम नेक्स्ट टेस्ट करते हैं आयोडीन के लिए। आयोडीन में पिंच ऑफ सॉल्ट डालेंगे और concentrate H two S O four. अगर क्या होती है, ये डीप वायलेट कलर की, यही इसकी इंडिकेशन और आसानी से, ये deep violet colour with pungent smell, ठीक है, डीप वायलेट कलर और पंजेंट स्मेल दे रही है, तो इसका मीन्स वो आयोडीन हो सकती है। अगर ऐसा नहीं आ रहा है तो फिर हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे किसके लिए, ऑक्सीलेट के लिए। इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट डालेंगे, concentrate H two S O four डालेंगे, ठीक है। अगर वो कलरलेस गैस है, कलरलेस गैस ध्यान देखिएगा, अगर वो कलरलेस गैस देती है तो वो मे बी CO2 और CO, या तो कार्बन डाइऑक्साइड होगी या फिर वो कार्बन मोनोऑक्साइड होगी, ठीक है, या तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड होगी। अब आपको अगर आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी है तो उस गैस को आप क्या करेंगे, लाइम वाटर में पास कराएँगे। अगर लाइम वाटर क्या हो जाता है, मिल्की हो जाता है, तो वो CO2 है, नहीं होता है तो CO है, ठीक है। अगर ऐसी प्रोसेस नहीं आती है तो हम आगे की ओर करेंगे। लास्ट टेस्ट हमारे पास है एसीटेट, ठीक है। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला होता है C S three C O O H, ठीक है, और उसमें से एक एच हटा दो माइनस, ठीक है, तो ये एसीटेट आयन बन गया। एसीटेट आयन के साथ हम लोग क्या देखेंगे, concentrate H two S O four डालेंगे, इसकी कलरलेस गैस बनेगी। क्या होगी, कलरलेस गैस बनेगी। इसमें भी कलरलेस गैस होगी। क्या होगा, colourless gas, colourless gas. और, और क्या देखेंगे, विनेगर, सिरके जैसी, विनेगर लाइक स्मेल होगी, ठीक है, विनेगर लाइक स्मेल होगी, सिरके जैसी स्मेल होगी, तो ये एसीटेट आयन हो सकता है। फिर ध्यान सुनिए, देखिए बेटा, जब भी आपको कोई सॉल्ट गिवन होगा, गिवन किया जाएगा, दिया जाएगा, तो सबसे फर्स्टली आपको एसिडिक रेडिकल देखना है, यानी एनायनिक टेस्ट करना है। उसके लिए आपके पास दो टू टाइप के रीजेंट मेनली हैं, एक है एक dilute H two S O four के साथ, एक concentrate H two S O four के साथ। अभी हम बात करेंगे इंडिपेंडेंट, जो ना तो डाइल्यूट के साथ कोई कलर और गैस देते हैं, ना तो कंसंट्रेट के साथ, वो अपना खुद का एक टेस्ट देते हैं। इंडिपेंडेंट ग्रुप जो होते हैं वो भी हमारे पास टू टाइप के हैं, सल्फेट और क्या होते हैं, फास्फेट। अभी हम बात करते हैं। तो फर्स्टली हमारे पास क्या था, फर्स्टली हमारे पास dilute H two S O four के लिए हम लोगों ने टेस्ट किया। Dilute H two S O four डालने पर अगर कोई वेपर कुछ भी ऑर्डर कलर नहीं आता है तब हम कंसंट्रेट के लिए करते हैं, उनमें भी कुछ ऐसा नहीं होता है तब हम इंडिपेंडेंट के लिए करते हैं। लेकिन अगर हम एक बार स्टडी कर लेते हैं और हमें आइडिया हो जाता है कुछ कि सोल्यूशन में कैटायन कौन आयन कौन है, हम डायरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास डाइल्यूट के लिए carbonate, sulphide, sulphite, nitrate, nitrite तीन थे। और कलर कंसंट्रेट के साथ जो अपना टेस्ट देते हैं, dilute H two S O four डालने पर कोई टेस्ट नहीं देंगे, कोई कलर नहीं देंगे, कोई गैस नहीं इवॉल्व होगी। और अगर कंसंट्रेट के साथ गैस इवॉल्व होती है तो वो ये ग्रुप हैं, कौन से, क्लोराइड आयन, ये कलरलेस गैस देंगे, ठीक है। और इसकी A G N O three के साथ ये क्या देगा, व्हाइट पीपीटी देगा, तो मे बी ये क्लोराइन हो सकता है, क्लोराइड। अगर रेडिश ब्राउन कलर आ रही है वेपर इसकी और F E S O four के साथ क्या करती है, ब्लैक कलर देती है, तो नाइट्राइट हो सकता है, nitrate. And B R minus के साथ ब्रोमाइड अगर है, रेडिश ब्राउन कलर की वेपर बन रही है, पंजेंट स्मेल आ रही है, तो ये ब्रोमाइड हो सकता है। और डीप वायलेट कलर दे रही है पंजेंट स्मेल के साथ, अगर ये नहीं आ रही है और तब हम आयोडीन के लिए टेस्ट करेंगे। आयोडाइड के टेस्ट के लिए क्या करेंगे हम, आ, pinch of salt, concentrate H two S O four. अगर डीप वायलेट कलर दे रहा है तो पंजेंट स्मेल आ रही है तो ये मे बी आयोडाइड हो सकता है। और अगर नहीं आया तो हम ऑक्सीलेट के लिए करेंगे। कलरलेस गैस दे रही है तो कंसंट्रेट के साथ तो बहुत अच्छी बात है, कलरलेस गैस अगर दे रही है और तो वो सी ओ टू सी ओ कुछ भी हो सकती है। अगर उसको लाइम वाटर में हम लोगों ने पास कराया तो वो मिल्की हो गया, तो कार्बन डाइऑक्साइड है। अगर ऐसा नहीं होता है तो लास्ट एसीटेट लगाएंगे, इनकी भी अपनी करेक्टरिस्टिक एक स्मेल है, विनेगर जैसी स्मेल आती है, कलरलेस गैस तो देंगे ही देंगे, तो ये एसीटेट हो सकते हैं। मान लीजिए कि ये ऐसा नहीं हुआ, तब हम एक लास्ट टेस्ट करेंगे अपने लिए। वो टेस्ट क्या है, इंडिपेंडेंट ग्रुप का टेस्ट करेंगे। ठीक है, इंडिपेंडेंट ग्रुप का टेस्ट करेंगे। तो इंडिपेंडेंट ग्रुप में क्या होता है, इसको रब कर देते हैं। देखो बेटा, इंडिपेंडेंट ग्रुप के लिए हम देखते हैं क्या होता है। तीसरा टेस्ट हमारे पास, अगर ये इसके साथ नहीं देता है तो इंडिपेंडेंट के लिए क्या होगा। देखो हमारे पास जो इंडिपेंडेंट के लिए अपना टेस्ट देते हैं वो टू टाइप के हैं। एक है हमारे पास सल्फेट, यानी पहला हमारे पास है S O four double minus, इसे कहते हैं सल्फेट, और सेकंड है हमारे पास phosphate, P O four triple minus phosphate. ठीक है, तो वैसे पूछे जाते हैं, कभी-कभी दे दिए जाते हैं, दे दिए जाते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती है। देखो सबसे पहले क्या करेंगे सल्फेट और फास्फेट के लिए, पहली चीज़ तो ये याद रखना कि इंडिपेंडेंट ग्रुप जो होते हैं ये अपना खुद का टेस्ट देते हैं। ये dilute H two S O four और concentrate H two S O four डालने पर अपना कोई गैस इवॉल्व नहीं करते हैं, ये अपना खुद का टेस्ट देते हैं। ठीक है, कैसे टेस्ट देंगे, सबसे पहले हम जो हमारे पास सॉल्ट होगा, ठीक है, जो भी हमारे पास सॉल्ट दिया रहेगा, स्मॉल क्वांटिटी में लेंगे, स्मॉल क्वांटिटी, ठीक है, सॉल्ट को हम क्या करेंगे, स्मॉल क्वांटिटी में लेंगे, प्लस डाइल्यूट एच सी एल ले लिया यहाँ पर, देखो H two S O four और एच टू, नहीं लिया हम लोगों ने कंसंट्रेट और डाइल्यूट, हम लोगों ने यहाँ पर डाइल्यूट एच सी एल लिया, डाइल्यूट एच सी एल, और उसको क्या करेंगे, then उसको बॉयल करेंगे। ठीक है, then क्या करेंगे, then boil, उसको हम क्या करेंगे, उसको हम बॉयल करेंगे और फिल्टर कर लेंगे, फिल्टर कर लेंगे। फिर क्या होगा, फिल्टर करेंगे और उसको रख देंगे हम लोग, उसमें कुछ ड्रॉप डालेंगे, किसकी, उसमें हम पुट करेंगे कुछ drop B A C L two की, B A C L two, ठीक है, कुछ ड्रॉप डालेंगे हम लोग किसकी, उसमें B A C L two की डालेंगे। अगर स्मॉल ड्रॉप, सम ड्रॉप डालेंगे उसमें B A C L two की डालेंगे बेरियम क्लोराइड की, अगर वो व्हाइट पीपीटी देती है, व्हाइट पीपीटी अगर उसके साथ आती है, अगर वो व्हाइट पीपीटी दे रही है तो मे बी ये क्या हो सकती है, may be, may be SO four double minus हो सकती है। और क्या करेंगे उसको हम अब, अब कैसे कंफर्म करें, अगर उस व्हाइट पीपीटी को हम कंसंट्रेट एचसीएल के साथ मिलाते हैं, उसमें कुछ ड्रॉप कंसंट्रेट एचसीएल की मिलाते हैं, इफ अगर क्या होता है पीपीटी नॉट डिजॉल्व, अगर वो पीपीटी डिजॉल्व नहीं होती है, if PPT not dissolve, अगर वो पीपीटी जो बनी हुई है व्हाइट कलर की वो डिजॉल्व नहीं होती है, तो इसका मीन्स ये इंडिकेट होता है कि it means indicate, indicate SO four double minus क्या हो गया, प्रेजेंट है, SO four double minus present, यानी यहाँ पर सल्फेट प्रेजेंट है। फिर ध्यान सुनिए, जो इंडिपेंडेंट होते हैं वो dilute H two S O four या concentrate H two S O four के साथ अपना टेस्ट नहीं देते हैं, ठीक है, इसलिए इंडिपेंडेंट होते हैं। और हम क्या करेंगे, जो भी हमें गिवन सॉल्ट है, सॉल्ट लेंगे, उसमें डाइल्यूट एच सी एल लेंगे और उसको बॉयल करेंगे और इसके बाद फिल्टर कर लेंगे, लेकिन फिर इसके बाद उसमें B S C L two की स्मॉल ड्रॉप कुछ डालेंगे, थोड़ी बहुत ड्रॉप डालेंगे उसमें, और white P P T after some time आता है तो ये मे बी आइडेंटिफाई किया आप लोगों ने प्रिलिमिनरी टेस्ट में भी ये सल्फेट हो सकता है। अगर आपको कंफर्म करना है तो उसमें कंसंट्रेट एच सी एल के कुछ ड्रॉप डालिए, अगर वो व्हाइट पीपीटी जो है आपकी डिजॉल्व नहीं होती है, डिसअपियर नहीं होती है, डिजॉल्व नहीं होती है, तो इसका मीन्स ये इंडिकेट कर रहा है कि S O four double minus यहाँ पर प्रेजेंट है। अगर ऐसा नहीं आ रहा है तब हम दूसरा टेस्ट लास्ट लगाएंगे इंडिपेंडेंट के लिए। दूसरा टेस्ट हमारे पास है वो किसके लिए था, फास्फेट के लिए, P O four triple minus phosphate, phosphate के लिए लगाएंगे। वैसे जल्दी ये दिया नहीं जाता है, ये दिया नहीं जाता क्योंकि हमारे यहाँ पर C B S E according भी इनसॉल्युबल, अ, जो, अ, क्या है, इनसॉल्युबल जो हैं सॉल्ट दिए नहीं जाते हैं, ठीक है। फिर भी अगर मतलब दे दिया जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास सॉल्ट होगा, सॉल्ट लेंगे प्लस उसमें हम लोग क्या डालेंगे, concentrate H, H N O three, concentrate H N O three, वही प्रोसेस है। इसको हम क्या करेंगे, बॉयल करेंगे, it boil it, boil it, ठीक है। तो बॉयल कर लेंगे, इसके बाद क्या करेंगे, ऐड करेंगे एक्सेस में अमोनियम मॉलिब्डेट सॉल्यूशन, ठीक है, ऐड एक्सेस अधिक में अमोनियम मोलिब्डेट सॉल्यूशन, ठीक है। एक्सेस हम लोग क्या करेंगे, अमोनियम मॉलीबिडेट सॉल्यूशन को हम मिक्स करेंगे, ठीक है। If yellow PPT obtained, if क्या होता है, if yellow PPT obtain, अगर येलो कलर की पीपीटी आ रही है तो it indicate PO4 है, it indicate PO4 triple minus क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है, PO4 triple minus present है। तो ये क्या थे हमारे पास, ये थे हमारे पास इंडिपेंडेंट के लिए। दो ही टेस्ट हमारे पास, एक सल्फेट हो गया, एक फास्फेट हो गया। सल्फेट में क्या करेंगे, सॉल्ट लेंगे स्मॉल अमाउंट में, प्लस डाइल्यूट एचसीएल लेंगे, बॉयल करेंगे, इसके बाद फिल्टर कर लेंगे, BaCl2 की इसमें कुछ ड्रॉप डालेंगे, अगर व्हाइट पीपीटी आती है तो मे बी सल्फेट हो सकता है। कंफर्म करने के लिए कंसनट्रेट की कुछ अमाउंट इसमें हम मिक्स करेंगे, अगर वो पीपीटी डिजॉल्व नहीं होती है तो कंफर्म है कि यहाँ पर सल्फेट प्रेजेंट है। फिर हमारे पास यहाँ पर क्या आता है, फास्फेट। फास्फेट आता है हमारे पास यहाँ पर, अगर वो नहीं आता तो हम इसके लिए करेंगे, हम स्मॉल सॉल्ट लेंगे plus concentrate H two S O four boil करेंगे इसको और ऐड करेंगे एक्सेस में अमोनियम मॉलीबिडेट, ठीक है। अगर येलो पीपीटी आती है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि PO4 यहाँ पर हो सकता है प्रेजेंट है। तो हम एक बार फिर से दिखा देते हैं सभी ग्रुप जो हमारे पास हैं, एक बार देख लीजिए जल्दी से। और आप लोग इसके बाद अपनी लैब मैनुअल से पढ़ेंगे तो आपको दिखेगा कि आप वाकई में आप समझ रहे हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या है कि जो हमारे पास डाइल्यूट H2SO4 के साथ ग्रुप के साथ जो टेस्ट देते थे वो कौन-कौन से थे, carbonate CO3 double minus, second क्या था सल्फाइड एच डबल माइनस, ठीक है, या फिर कोई कोई डबल माइनस लगा देता है या वो ऐसे टू माइनस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा हमारे पास क्या था, तीसरा हमारे पास SO2, ठीक है, SO3 minus कि SO2 minus हमारे पास था, बताइए, SO3 minus sulphite. और फोर्थ में क्या था, NO3, NO2, NO2 minus nitrate, carbonate, sulphide, sulphite, nitrate, ठीक है। ये क्या था, कार्बोनेट, ये क्या था, सल्फाइड, ये क्या था, सल्फाइट, ये क्या था, नाइट्राइट। और जो कंसंट्रेट के साथ अपना टेस्ट देंगे, जो कंसंट्रेट के साथ अपना टेस्ट देंगे वो क्या था, वो क्या थे, Cl minus chloride, बी, फिर आता है हमारे पास सी एल अगर नहीं है, फिर इसके बाद हमारे पास N O three minus, nitrite, nitrate, B R minus, bromide, I minus, iodide, फिर हमारे पास आता था C two O four minus oxalate, फिर आता था लास्ट हमारे पास C S three C O O minus acetate. ठीक है, और जो इंडिपेंडेंट टेस्ट देते थे, जो दोनों के साथ टेस्ट नहीं देते थे, वो हमारे पास कौन-कौन से थे? वो हमारे पास थे सल्फेट और क्या थे, फास्फेट। ठीक है, ये थे। तो ये आपके पास थे जो जो, जो एसिडिक एनायनिक जिसे कहते हैं, एसिडिक रेडिकल या एनायनिक रेडिकल को टेस्ट करने के लिए हमारे पास ये ग्रुप हैं जो हमारे यहाँ पर दिए जाते हैं। अधिकतर जो आप यहाँ पर पूछ लेते हैं सीबीएसई की सबसे अच्छी चॉइस होती है कार्बोनेट, और कभी-कभी ये दो सबसे ज़्यादा दिए जाते हैं, अधिकतर जो पूछे आते हैं, ये भी हो सकता है, हो सकता है, लेकिन सबसे अधिक चांस इनके हैं कि ये दिए जा सकते हैं आपको। ठीक है, ये आपको दिए जा सकते हैं। तो याद रखना, ये डाइल्यूट के साथ अपना टेस्ट देते हैं, ये कंसंट्रेट के साथ अपना टेस्ट देते हैं, ये इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी के साथ अपना टेस्ट नहीं देते हैं। जो आपके यहाँ पर क्या होगा कि आपके यहाँ पर जो भी, जब भी आप लैब मैनुअल देखेंगे, ठीक है, जब भी आप लैब मैनुअल देखेंगे तो देखो हमारे पास एक लैब मैनुअल है, तो इसमें देखिए ये आपको दिख रही है, जूम करके देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पर देखो ये लिखा है acidic radicals anion, anion reaction with dilute H two S O four और reaction with concentrate H two S O four. तो जो फर्स्ट ग्रुप में हमारे पास हैं ये सभी नाम लिखे गए हैं। ठीक है, अधिकतर तो ये देखो dilute H two S O four के साथ अपनी evolution of gas, gas evolve हो रही है, इनमें कोई गैस नहीं दे रही है। ठीक है, तो ये dilute H two S O four के साथ अपना ग्रुप देते हैं। ठीक है, फिर कंसंट्रेट के साथ chloride, bromide, iodide, nitrate, sulph, acetate, oxalate, acetate. देखो dilute H two S O four के साथ नो गैस इवॉल्व, कोई गैस नहीं देंगे। कंसंट्रेट के साथ गैस इवॉल्व होंगी, जो हमने पीछे पढ़ाया था, ये ग्रुप हैं। अब इन दोनों के साथ जो अपनी गैस है, अगर हम लोग अगर ये दोनों ग्रुप अगर हम dilute H two S O four concentrate H two S O four मिलाएंगे तब भी कोई गैस नहीं देगा, तो वो इंडिपेंडेंट ग्रुप होता है सल्फेट और फास्फेट। सॉरी, सल्फेट में दो माइनस का होगा, मैंने एक लिखा है यहाँ पर, ठीक है, टू माइनस के यहाँ पर होगा, तो सल्फेट हो सकता है और फास्फेट। ये देखो यहाँ पर ध्यान से देखिए, कि थर्ड ग्रुप में एनायन में आते हैं सल्फेट, फास्फेट, डाइल्यूट एसिड के साथ नो गैस इवोल्यूशन और कंसंट्रेट के साथ भी कोई गैस इवॉल्व नहीं करते हैं। तो ये हमारा हो गया एसिडिक रेडिकल्स, अच्छे से इसको पढ़िएगा, ठीक है। अभी हम बात करेंगे किसके साथ, किसके बारे में, बेसिक रेडिकल के बारे में जो बात करेंगे वो बात करेंगे, ठीक है। और फिर एक हम वीडियो बनाएंगे किसके लिए, ग्रुप टेस्ट, इंडिपेंडेंट असॉर्ट, उसका उसके लिए आ, ग्रुप टेस्ट, जिसे कहते हैं हम लोग कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं। Thank you.